Jharkhand chunav 2024 आदिवासियों ने दिल खोलकर किया है वोट, 20 सीटों से मिले हैं संकेत, बाद में पार्टियों की धड़कनें हैं वो बढ़ चुकी है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो पर हम बात करेंगे कि वोटिंग आखिर कितने परसेंट हुआ है और आदिवासियों ने कितना वोट दिया है, इसी के बारे में बात करने वाला है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, लिखा हुआ है Jharkhand chunav 2024, Jharkhand विधानसभा चुनाव के पहले चरण में गांव में वोटिंग अधिक हुई, जबकि शहरी लोग सुस्त दिखे। पहले चरण की वोटिंग का सबसे दिलचस्प पहलू यह है कि आदिवासियों के लिए आरक्षित सीटों पर इस बार बम्पर वोटिंग हुई है। जिन 20 आदिवासी सीटों पर वोट पड़े हैं उनमें 10 पर मतदान 70 फीसदी से ऊपर हुआ है। खरसावां में तो 77 परसेंट पहुंच गया है। उसके बाद आगे पढ़ के आपको बताता हूं दोस्तों। तो आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा गया है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो भी शेयर किया गया है, बम्पर वोटिंग का संकेत हुआ है। और रांची पर दोस्तों, रांची के बारे में बात करें तो झारखंड विधानसभा की कुल इक्यासी सीटों में से 43 सीटों पर मतदान हो चुका है। इनमें अनुसूचित जनजाति यानी एसटी और अनुसूचित जाति एससी की 26 सीट है। पहले चरण की मतदान का चौंकाने वाला तथ्य यह है कि आरक्षित सीटों पर इस बार 77 परसेंट पर वोट डाले गए। अब तक के चुनावों में मतदान का यह रिकॉर्ड है। जिन 26 आरक्षित सीटों पर मतदान हुआ, इनमें झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी जेएमएम के नेतृत्व वाले इंडिया ब्लॉक के पास 21 सीट है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, सिर्फ पाँच सीटों पर एनडीए के पास है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी भाजपा यहाँ पर हारता हुआ दिख रहा है दोस्तों। तो भाजपा के पास, एनडीए के पास सिर्फ पाँच सीटें हैं, जबकि यहाँ पर देख सकते हैं जेएमएम के नेतृत्व पर 21 सीट है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पर देख सकते हैं आरक्षित जो सीटों का कितना वोट मिला है वो आपको मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। तो आरक्षित सीटों पर कहाँ कितने मिले हैं वोट, तो चुनाव आयोग द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक एसटी के लिए आरक्षित सीटों खरसावां के रिकॉर्ड बनाया है, जहाँ पर उनासी दशमलव ग्यारह प्रतिशत मतदान हुआ है। दूसरे नंबर पर घाटशिला, जहां पचहत्तर पॉइंट एट फाइव परसेंट वोट पड़े हैं। वहीं पर एसटी के लिए रिजर्व 20 सीटों पर पहले चरण के चुनाव, यहाँ पर देख सकते हैं पहले चरण के चुनाव जिनके जिनमें दस पर सत्तर प्रतिशत से अधिक वोट पड़े। बाकी दस एसटी सीटों पर भी पिछले मुकाबले मतदान का प्रतिशत बढ़ा। बाकी एसटी सीटों पर भी चौंसठ पॉइंट तीन परसेंट से लेकर उनहत्तर पॉइंट नाइन सिक्स प्रतिशत वोट पड़े हैं। वोटिंग बढ़ने को लेकर विश्लेषण का दौर शुरू हो गया है। ज़्यादातर लोग इसे hemant soreng के नेतृत्व में बने इंडिया ब्लॉक के पक्ष में मान रहे हैं। वर्ष दो हज़ार के विधानसभा चुनाव में एसटी के लिए आरक्षित 28 सीट में 26 सीट इंडिया ब्लॉक का ही कब्जा था, सिर्फ दो सीट ही भाजपा के खाते में गई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से मतलब कांग्रेस जीतता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या ये मैया योजना का असर है कि इतने वोट लोग डाल रहे हैं? मैया योजना का यह कमाल तो नहीं है? तो चलिए पढ़ते हैं। जानकर मान रहे होंगे मतदाताओं की उत्साह की बड़ी वजह hemant soreng सरकार द्वारा शुरू की गई मैया सम्मान योजना है। राज्य सरकार के तीन महीने पहले ही 18 से 50 साल की महिलाओं के लिए मैया सम्मान योजना की शुरुआत की थी। इसके तहत महिलाओं के खातों में राज्य सरकार हर महीने, यहाँ पर देख सकते हैं, हर महीने एक हज़ार रुपये डाल रही है। समान राशि लेने वाले महिलाओं की संख्या उनचास लाख के करीब है। इस समान राशि की hemant soreng ने दिसंबर में इसे पच्चीस सौ रुपया करने का वादा किया है। हालांकि भाजपा सरकार ने बनाने पर ही महीने का महिलाओं को गोगो दीदी योजना के तहत इक्कीस सौ रुपया देने का वादा किया गया है, पर दूर की अठन्नी के सामने की चवन्नी भली की मानसिकता वोटरों को हो सकती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर वोट देने की संख्या यानी किस प्रकार से hemant soreng को सपोर्ट सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि hemant soreng जीतने के बाद पच्चीस सौ रुपया देने के लिए खोज रहे हैं, जबकि ये बीजेपी यानी भाजपा वालों ने इक्कीस सौ रुपया देने का वादा किया है। उसके बाद आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आगे लिखा गया है कहीं कि कांटे के टक्कर में कुछ भी संभव है। सभी मान रहे हैं कि चुनाव में किसका पलड़ा भारी है यह बता पाना मुश्किल है, इसलिए कि हेमंत सरकार की घेराबंदी के लिए एनडीए भी कम मेहनत नहीं की है। उनकी मैया योजना समान योजना की काट भाजपा ने गोगो दीदी योजना लागू करने के वादे से निकाली है। आदिवासी सीटों को गोलबंद करने के लिए भाजपा ने बांग्लादेश घुसपैठी का मुद्दा उठाया है। हालांकि लोकसभा चुनाव के वक्त hemant soreng जेल जाने से आदिवासी वोटर उनके पक्ष में ही गोलबंद हो गए थे। वरिष्ठ पत्रकार मधु कहते हैं कि hemant soreng का जेल जाना उनके लिए जिस तरह लोकसभा चुनाव की संजीवनी साबित हुआ है, ठीक उसी अंदाज में आदिवासी वोटर उनके पक्ष में अब भी गोलबंद है। ऐसे में आदिवासी सीटों पर 2019 से ही आप यहां पर देख सकते हैं, उन्नीस से ही बना उनकी पकड़ इस बार भी दिख जाए तो आश्चर्य नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, hemant soreng यानी जेएमएम को सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है आदिवासियों के द्वारा, और हो सकता है जेएमएम की सरकार अब की बार भी बन जाएगा। तो वीडियो का आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।